आजकल की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में सिर का दर्द होना तो जैसे आम बात ही होकर रह गई है। हम काम में इतना फंसे होते हैं कि खुद के लिए समय ही नहीं निकाल पाते हैं। हमारे काम में होने वाली थकान और टेंशन ही सिर दर्द का मुख्य कारण है। ऐसे में सिर दर्द को ठीक करने के लिए हम कुछ दवाइयों का प्रयोग करते हैं, जिसमें डिस्प्रिन, सेरिडोन जैसी कुछ टैबलेट शामिल हैं, जिसे खाते ही हमारा कुछ ही समय में सिर दर्द ठीक हो जाता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इन दवाइयों में आखिर ऐसा क्या होता है या ये हमारे शरीर के अंदर जाते ही क्या ऐसा काम करती हैं जिससे हमारा सिर दर्द ठीक हो जाता है? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel the fact army में। तो चलिए जानते हैं आज इसके बारे में। दोस्तों, डिस्प्रिन में एक एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है जो कि एस्पिरिन है। ये हमारे शरीर में एंजाइम्स के एक्शन को रोकता है, जिसे साइक्लोऑक्सीजनेस कहते हैं। एस्पिरिन जो कि एक एक्टिव इंग्रेडिएंट है, वो हमारे शरीर में कॉक्स एंजाइम को ब्लॉक करता है, जिससे हमें दर्द का एहसास होता है। वहीं साइक्लोऑक्सीजनेस के चलते प्रोस्टाग्लैंडिन्स पैदा होते हैं, जो हमारे शरीर में दर्द, सूजन आदि होने का कारण है। इसके कारण प्लेटलेट्स एक साथ जुड़कर ब्लड क्लॉट में बदल जाते हैं। तीन सौ एम जी वाली यह गोली प्रोस्टाग्लैंडिन के उत्पादन को रोककर दर्द में आराम देती है। इससे बुखार कम करने में भी आराम मिलता है। कहते हैं कि तीन सौ एम जी पावर वाली एस्पिरिन दिल के दौरे में बचाने में मदद करती है, परंतु इसका कोई शोधी परिणाम नहीं है। ये टैबलेट ब्लड क्लॉट बनने से रोकती है, जो कि खून की सप्लाई में अवरुद्ध पैदा करता है। तो दोस्तों, यह थी आज की जानकारी। यदि आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर व चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलेंगे आपसे अपनी अगली वीडियो में एक नई और रोचक जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।